यहाँ से ऑन ऑफ कर दिए। इसका कंट्रोल सब सीएनसी कंट्रोल इसका इधर दिया हुआ है, जो प्रोग्राम इधर है, बाकी जो पावर सेक्शन है वो सेक्शन है सब साइड में दिया हुआ है। तो ये हमारा कंप्लीट एक वाइंडिंग यूनिट है। इस तरह से मैंने दो का बात मैं हमेशा इसलिए करता हूँ कि मान लीजिए कि आप एक मशीन से काम शुरू कर रहे हैं, इनिशियल स्टेज में तो लगेगा कि चलो एक से शुरू करते हैं। अब आप बताते हैं, एक से शुरू कीजिएगा, एक में आप बॉटम बनाइएगा, एक में टॉप बनाइएगा। शुरुआत मैंने भी एक से किया था। कई दफ़ा क्या होता है, किसी भी कारण से अगर मेरा बॉटम रुका और कुछ एरर आ गया तो मेरा टॉप का भी काम रुक जाएगा। इसलिए कि जब तक बॉटम बनेगा नहीं तो टॉप कहाँ से वाइंडिंग होगा? पहले बॉटम का वाइंडिंग होगा तभी टॉप का वाइंडिंग होगा। अब क्या हुआ, इसी चलते काफ़ी संघर्ष, और ये प्रोजेक्ट ये मिनिमम नीड है। एक किसी चीज़ का होता है ना कि एक मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है, तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है आपको डुअल ड्राइव का। देखिए डुअल ड्राइव, सिंगल ड्राइव नहीं बोल रहे हैं, dual drive dual spindle, dual drive dual spindle का दो मशीन आपको लेना ही लेना है। इसके, इससे नीचे का कोई उपाय ही नहीं है। एक से लेके काम कीजिएगा हमेशा। सी, आप ऑफ सीजन में तो चलिए ठीक है, लेकिन सीजन में कुछ भी हुआ यानी आपका मामला अटक जाएगा और फिर आप अटक जाएंगे, ये चीज़ होगा। इसलिए कि जब आप इसमें बॉटम वाइंड कीजिएगा तो फिर आपको यहाँ पे हाई वोल्टेज करना होता है। हाई वोल्टेज से जब वो पास होगा तो फिर आप जाइएगा स्टिक में, स्टिक लगाने के लिए। इस तरह से आपका ये काम जो है स्टिक लग जाएगा। अब स्टिक मशीन के बारे में इस वीडियो को छोटा ही रखता हूँ ताकि इस वीडियो में सिर्फ आप वाइंडिंग मशीन को ठीक से देख लीजिए, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। देखिए ये दोनों वाइंडिंग यूनिट है, ये दोनों डुअल ड्राइव है, ये दोनों में इंडिपेंडेंट अलग-अलग टॉप का वाइंडिंग होता है, ये दोनों में बॉटम का वाइंडिंग होता है। काम जब बढ़ेगा, ये मशीन का कैपेसिटी बहुत ज़्यादा रहता है, ये 14 सेकंड में लगा देता है, लेकिन इसको एक मिनट लगता है। यानी अगर आप 10 वाइंडिंग मशीन भी लगा देंगे तो पेपर मशीन अकेले संभाल लेगा उस काम को, मतलब आपका प्रोडक्शन काफ़ी आगे चल जाएगा। इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। वीडियो आपका अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। काइंडली आपसे नम्र निवेदन है कि ज़रूर इसको शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोग ceiling Fan के इंडस्ट्री में आए। देखिए मशीन में सब चक्का लगा रहता है, कहीं भी आप इसको मूव करा सकते हैं। और ये दोनों मशीन जो है, मैंने इन दोनों के लिए अलग-अलग, ये देखिए यहाँ पे सर्वो मैंने लगा रखा है, दोनों के लिए अलग-अलग लगा के रखा है। ऐसे एक सर्वो से भी आप दो मशीन चला सकते हैं, लेकिन मैं जा मैंने कम लोड पड़े और कोई तरह का प्रॉब्लम नहीं हो, और सर्वे सर्वो भी दो ले लिया तो उससे एक फ़ायदा ये है कि किसी भी कारण से अगर एक सर्वो ख़राब भी हो जाए मान लीजिए, तो हम ये दोनों मशीन का लोड एक सर्वो में डाल देंगे और मेरा चलते रहेगा। और ऐसा कई दफ़ा हुआ है, सर्वो का चूंकि ये पावर फ्लक्चुएशन का चीज़ है, सब कुछ पहले यही झेलता है, तो सर्वो का कभी-कभी कार्ड उड़ जाता है। और होता क्या था, जब ऐसा हुआ तो हम दोनों मशीन का लोड को एक पे ट्रांसफ़र कर दिया, इसका कार्ड निकाल के कोरियर कर दिए और वहाँ से दूसरा कार्ड रिप्लेस। सर्विस में ये लोग काफ़ी प्रॉम्प्ट हैं और यही कारण है कि इनका जो मशीन है सब लोग लाइक करता है। मशीन कोई मान लीजिए कि 10, 20, 50 हज़ार कम में दे दे, लेकिन सर्विस में अगर धोखा देने लगे तो फिर वो मशीन मट्टी है और कुछ नहीं है। सबसे बड़ा रीजन है कि इसका जो मशीन है इसमें ट्रबल बहुत कम है, नंबर एक। और दूसरा रीजन है सर्विस के मामले में ये लोग बहुत आगे हैं। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।